सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में बात करने हैं Realme के C63 smartphone में अगर आप लोग अपने फोन को power off करने जाते हो तो आपके फोन में एक प्रॉब्लम देखने को मिलता है गूगल असिस्टेंट का। जैसे कि दोस्तों ये फोन मेरे पास है, मैंने पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस किया, अब मेरे पास यहाँ पर आपको दिख रहा होगा power off बटन पे मैंने लॉन्ग प्रेस किया तो हमारे फोन में कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा ना, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है गूगल असिस्टेंट। अब इस तरीके का गूगल असिस्टेंट आपको भी देखने को मिलता है जब आप लोग power off बटन पे लॉन्ग प्रेस करते हो। तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे फिक्स करना है मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे कि मैंने फिर से switch off करने की कोशिश करता हूं तो हमारे फोन में यहां पर आपको देखने को मिल जाता है गूगल असिस्टेंट एंड इस तरीके का प्रॉब्लम आपको भी देखने को मिलता होगा। तो यहां पर आप इस प्रॉब्लम को कैसे छुटकारा पा सकते हो एंड कैसे अपने फोन में power off करने का ऑप्शन ला सकते हो, तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल के साथ बता रहा हूं। फाइनली दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगा। अब दोस्तों Realme का C63 5G phone में आप लोग power off करते समय एक प्रॉब्लम सॉल्व कर, कर सकते हो, जैसे कि गूगल असिस्टेंट प्रॉब्लम को आप लोग रिमूव कर सकते हो एंड power off बटन को अपने फोन में ऐड कर सकते हो। यहां पर इसका आसान तरीका बताता हूं। जैसे ही आपने अपने फोन में सेटिंग के अंदर आते हो, सेटिंग के अंदर आने के बाद दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इसके अंदर स्क्रॉल करके आओगे, स्क्रॉल करके आओगे आपको एडिशनल सेटिंग मिलेगा। एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही इस पे क्लिक करते हो आपके फोन में इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है पावर बटन का। पावर बटन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आपने क्लिक किया उसके बाद आपके फोन में यहां पर pass and hold power button का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक कर लेना है। यहां पर आपको मिल जाता है वॉइस गूगल असिस्टेंट एंड यहां पर आपको मिल जाता है पावर मेन्यू का ऑप्शन। पावर मेन्यू पे आप जैसे क्लिक करते हो, अब अपने पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके देखो, यहां पर आपके फोन में power off करने का ऑप्शन आ जाता है। तो इस सेटिंग को आपको इस तरीके से करना होता है एंड सिर्फ दो मिनट का काम है, अपने फोन में ट्राई कर पाओगे। अदरवाइज दोस्तों यहां पर आपको अगर इस वाले ऑप्शन पे सेट कर रखे हो तो जैसे ही पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करोगे आपके फोन में यहां पर इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा गूगल असिस्टेंट का। तो ये प्रॉब्लम को आपको फेस करना पड़ता है। तो कैसे आप सॉल्व करोगे मैं आपको बता दिया हूं। यहां पर आपको सॉल्व करने का आसान तरीका है। जैसे ही आपने यहां पर नेक्स्ट पे क्लिक करके इसे सॉल्व करके इसके बाद देख सकते हो यहां पर आपको मिलेगा पावर मेन्यू का ऑप्शन। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको यहां पर पावर बटन पर लॉन्ग प्रेस करते समय power off करने का ऑप्शन आ जाता है। तो अपने फोन में इस तरीके से आप लोग सेट करोगे और यहां से आप बैक करोगे, कंप्लीटली आपका सेटिंग हो जाएगा। अब यहां पर आप switch off करने जाते हो तो आपका फोन तुरंत switch off करने का ऑप्शन आ जाता है। तो सिर्फ दो मिनट का काम था, अपने फोन में आप लोग जाकर ट्राई कर सकते हो Realme के C63 smartphone के अंदर एंड सेटिंग के अंदर से आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो सिर्फ दो मिनट के अंदर में। एंड आपको समझ में आ गया होगा आपको इस तरीके से करना होता है, अपने फोन में जाकर आप लोग ट्राई कर सकते हो। तो मैंने इस वीडियो में डिटेल के साथ आप लोग को बता दिया। फाइनली अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के एंड प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।